भारती जंदा पार्टी के महापौर प्रत्याशी हेमलता दिवाकर का चुनावी प्रचार जोरो शोरो पर है शनिवार को महापौर प्रत्याशी हेमलता दिवाकर ने कलेक्टरेट जाकर अधिवक्ताओं से जनसब पर किया और कलेक्टर इस्तित हनुमान मंदर में माथा भी टेका इसके साथ ही ये प्रचार प्रशाथ तहसील कलेक्टरेट और दिवानी में किया गया और अधिवक्ताओं के साथ सभी वर्ग के लोगों से अपने हित्मे मतदान करने की भी अपील की गई वहीं इस प्रचार प्रशार के दौरान महावर प्रत्याशी हेमनता दिवाकर के साथ अन्य भाश्पा कारे करता भी मौजूद रहे। इसी करम में शनिवार को भारी संख्या में कारे करताओं को लेकर हीमलता दिवाकर डूल लगाणों के साथ कल्यक्टड पहुंची जहां उन्होंने अधि वक्ताओं से मतदान करने की अपील की और इस दौरान उन्होंने कल्यक्टड इस्तित्त हनुमान मंदर में जा कर माथभ पीटे का इसके अलावा ये जनसंपर्क तहसील कलेक्टरेट और दिवानी में किया गया जिसमें भारतिय जन्ता पार्टी के महापरपद की उम्मीदवार ने अधिवक्ताओं के साथ आग्रा में रहने वाले सभी वर्ग के लोगों के समर्थन मिलने की बात कही वहीं जनसंप कि दौरान गौरव रजावत ने बताया कि ये जनसंपर्क तहसीन बार एस्सोसियेशन में कलेक्टरेट बार एस्सोसियेशन और दिवानी के अधिवक्ताओं से जो न्याय के प्रतीक हैं उन सभी से बात्य जन्ता पार्टी के लिए समर्थन महांगा जा रहा है और बात्य जन्ता पार्टी के डिये सभी वर्ग के लोग पूर समर्थन मी दे रही हैं। मैं देख रही हो कि जन्ता का प्यार बैपारियों का प्यार एड्वोकेट्स का आप लोग देखी रहे होंगे और हर वर्ग का हर जाती का प्यार भारतियन्ता पार्टी के साथ हैं। जो विकास दिया है भारतियन्ता पार्टी की सरकार ने उससे प्रभावित है और अपने मेर होने वाली प्रत्यासी हमारी होने वाली मेर को आश्रवाद दे रहे हैं। अधिवाकर जी को सारे वकील और सारे अधिवक्त जितने हैं। प्राते दर्पर न्यूस के लिए आग्रा से दिपेका जादौन की रिपोर्ट। प्राते प्राते हैं।